नमस्कार, स्वागत है आपका EduSeeker में। और आज के हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं अपनी theories of the international relations. So आज हम कवर करेंगे multiple theories under the paradigm of the liberalism, जो कि इंपॉर्टेंट होंगी आपके examination like NET JRF and other entrance examinations. ठीक है, तो आइए एक बार देख लेते हैं हम कि कौन कौन सी हम थ्योरीज आप डिस्कस करेंगे। तो our first theory would be the liberal institutionalism, then we will cover the sociological liberalism, then functionalism, उसके बाद हम देखेंगे Interdependence, फिर हम देखेंगे Complex Interdependence, और फिर हम बात करेंगे डेमोक्रेटिक पीस थ्योरी की। तो ये सारी ही थ्योरीज आती हैं under the broader narrative of the liberalism. तो आइए देखते हैं हम वन बाय वन कि इनके अंदर कौन कौन से स्कॉलर्स एसोसिएटेड हैं एंड क्या क्या इनके अंदर डिटेल्स हैं। तो आइए देख लेते हैं हम अपने Liberalism के बारे में, जो कि मल्टीपल थ्योरीज हैं या फिर सब थ्योरीज हैं under the bigger paradigm of the liberalism. So इसको देखने से पहले समझ लेते हैं कि इसका जो फिलोसॉफिकल मोटिवेशन वो कहाँ से मिली है। सो एक आइडिया था ऑफ the perpetual peace. इसका मतलब क्या था? इसका मतलब था कि अगर कोऑर्डिनेशन एंड कोऑपरेशन इंश्योर की जाती है बिटवीन the nation states, तो हम जो है पीस को इंश्योर कर सकते हैं इन दी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स। और ये आइडिया दिया था इमैनुअल कांत ने अपनी कौन सी बुक में, Perpetual Peace a Philosophical Sketch in 1795 में। ठीक है, उसके बाद एक चीज़ हमको ये ध्यान रखनी है कि जैसे रियलिस्ट तो बात करते थे कि वॉर जो है वो परमानेंट फीचर है ऑफ द इंटरनेशनल पॉलिटिक्स का, इसका मतलब ये नहीं है कि जो लिबरल्स हैं वो बात करते हैं कि वॉर तो फीचर ही नहीं है। ठीक है, सो वॉर का जो फिनोमिना है वो is also accepted by the liberals also. ठीक, सो ह्यूगो ग्रोटियस की बुक है एक, उसमें उन्होंने जस्ट वॉर करके कॉन्सेप्शन दिया था, जिसमें उन्होंने तीन कंडीशंस बताई थी जिसके लिए कोई एक कंट्री जो है वो जस्टिफाई कर सकती है वॉर पे जाना, जिसमें है self defence, protection of property, revenge और कंपनसेशन। ठीक है, तो क्वेश्चन ऐसे बन के आ सकता है कि क्या लिबरल डिस्कोर्स के अंदर जो नोशन ऑफ वॉर है उसको आउटराइटली रिजेक्ट किया जाता है? तो नहीं, ऐसा नहीं है। The liberals also accept the notion of the war but on certain conditions. उसके बाद हमारे पास आते हैं रूसो। तो रूसो का आपने पढ़ा होगा, आपने जब हम पढ़ते हैं वेस्टर्न पॉलिटिकल थॉट में, तो रूसो ने भी जो ह्यूमन नेचर को इंटरप्रिटेशन दिया था वो दिया था काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक, काफ़ी पॉजिटिव। तो उनके अकॉर्डिंगली ऐसा था कि सोसाइटी ने ह्यूमन नेचर को करप्ट कर दिया है, अदरवाइज जो ह्यूमन है वो इंट्रिंसिकली अच्छा है। तो इसलिए क्या होता है कि हमने सोसाइटी जो हमने ऐसी बनाई है, इस तरीके के जो स्ट्रक्चर्स हमने बनाए हैं, उसकी वजह से जो नेशंस हैं आपस में एक दूसरे के अगेंस्ट वॉर पे जाते हैं या फिर दोनों के बीच में कंडीशन जो है कॉन्फ्लिक्चुअल रहती हैं। अदरवाइज अगर हम सोसाइटी को री इंटरप्रेट कर लें, जो ये एनार्की है इसको ही इस तरीके से देखें कि यहाँ पे तो हमारे बीच में पीस भी और कोऑपरेशन भी इंश्योर किया जा सकता है, तो ऐसे में किसी भी कंट्री के बीच में वॉर भी नहीं होगा और कॉन्फ्लिक्ट भी हम रिजॉल्व कर सकते हैं पीसफुली। उसके बाद आता है जॉन लॉक। तो देखिए जॉन लॉक तो काफ़ी इंपॉर्टेंट थिंकर भी हैं हमारे, और इसमें आपने पढ़ा होगा कि जॉन लॉक का जब इंटरप्रिटेशन था ह्यूमन नेचर का वो कम्प्लीटली कॉन्ट्रास्ट था to the notion of the Hobbes. तो होब्स ने जब कहा था कि ह्यूमन नेचर कैसा है, काफ़ी पावर सीकिंग है, पेसिमिस्ट व्यू लिया था होब्स ने, उसी तरफ जॉन लॉक ने काफ़ी ऑप्टिमिस्टिक व्यू लिया था ह्यूमन नेचर का। उन्होंने कहा था कि ह्यूमन के पास क्या है, रीज़न है, और रीज़न हमें कहीं ना कहीं गाइड करता है कि हम किसी के साथ बिल्कुल गलत नहीं करेंगे। इसलिए जब स्टेट ऑफ नेचर होती है उसके अंदर भी क्या होता है, पीस, गुडविल, कोऑपरेशन देखने को मिलती है। तो जो जॉन लॉक की स्टेट ऑफ नेचर थी, अब आप उसी फिनोमेना को इंप्लीमेंट करके देखो एक बार इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की एनार्किकल कंडीशन पे। स्टेट ऑफ नेचर भी क्या है, काइंड ऑफ एनार्की तो है, वहाँ भी कोई सेंट्रलाइज अथॉरिटी नहीं है आपके बिहेवियर को रेगुलेट करने के लिए। लाइकवाइज इंटरनेशनल एरिना में भी कोई सेंट्रलाइज अथॉरिटी नहीं है, वो भी एनार्किकल है। लेकिन जैसे जॉन लॉक ने कहा था, स्टेट ऑफ नेचर के अंदर क्योंकि ह्यूमन बीइंग के पास रीज़न है, उनके पास ये समझ है कि हमारे लिए कोऑपरेशन अच्छी चीज़ है, इसी तरीके से इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में भी जो नेशन स्टेट्स हैं, सिंस उनको ह्यूमंस ही चला रहे हैं, तो नेशन स्टेट्स को भी पता है कि पीसफुल रेजोल्यूशन मच बेटर है than outrightly going to the war. इसलिए जॉन लॉक भी बहुत बड़ी इन्फ्लुएंस बनते हैं, बहुत बड़े तरीके से यहाँ पे बनते हैं source of motivation for the liberal discourse. अब हम आगे बढ़ते हैं और हम देख लेते हैं जो उसमें थ्योरीज हैं Liberalism के अंदर। तो पहली आती है Liberal Institutionalism. जैसे कि नाम से ही क्लियर है, इंस्टीट्यूशन बना दीजिए, जैसे यूनाइटेड नेशन है या फिर उससे पहले लीग ऑफ नेशन था, तो आपने इंस्टीट्यूशन बना दी और उसके अंदर हम लोग बैठ के क्या है बात कर रहे हैं, डेलिब्रेशन कर रहे हैं, तो काफ़ी हद तक डेमोक्रेटिक आइडिया है। जैसे किसी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में भी कहते हैं ना कि आपने एक कमेटी बना दी और वहाँ पे बैठ के डेलिब्रेशन हो रहा है between the different stakeholders किसी भी कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के लिए। ऐसे इंटरनेशनल लेवल पर इंस्टीट्यूशन बना दीजिए जहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट नेशन स्टेट्स आके बात करेंगे और किसी भी समस्या का समाधान उसके अकॉर्डिंगली निकाल लेंगे। सो इसकी जो मेन ओरिजिन था वो कहाँ से था? Woodrow Wilson. World war one खत्म होने के बाद इन्होंने एक स्पीच दी थी जिसे हम कहते हैं फोर्टीन पॉइंट स्पीच। तो उसमें वुडरो विल्सन ने काफ़ी ज़्यादा एजर्ट किया था कि अगर हमको इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर पीस चाहिए और इस तरीके की जो वॉर्स हैं उनको अवॉइड करना है, so we need the institutions to regulate the behaviour of the states. तो वहीं से यहाँ से ओरिजिन है। बाकी इंस्टीट्यूशन उन्होंने क्या कहा था, एक बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है, ये ध्यान रखना है, the institutions can convert a jungle of the international politics into the zoo. मतलब काफ़ी ज़्यादा इसका सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, बल्कि आपको समझा के एक बार बताता हूँ। देखो क्या होता है, जो जंगल होता है वहाँ पे चलता है क्या, रूल ऑफ द जंगल, ठीक है, जिसे हम कहते हैं मत्स्य न्याय, मतलब the law of bigger fish eating the smaller fish, मतलब जो ज़्यादा पावरफुल है वो छोटे वाले को ख़त्म कर देगा, जंगल में यही रूल चलता है। लेकिन जू के अंदर रहते जू में भी जानवर हैं, लेकिन जू के अंदर रेगुलेटेड बिहेवियर होता है, उनकी फ्रीडम को कुछ हद तक कंटेन किया जाता है, जिससे कि एनार्किकल कंडीशन को भी कंटेन किया जा सके, जिससे थोड़ा सा लॉ एंड ऑर्डर दिखे सोसाइटी में। तो वुडरो विल्सन ने वही कहा था कि इंस्टीट्यूशन के बिगा बिना तो सब कुछ जंगल जैसा है, लेकिन इंस्टीट्यूशन के पास वो कैपेसिटी है जो उस जंगल को जू में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक। बाकी फिर गेम थ्योरिस्ट हैं जोसेफ नॉजी, उन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया था क्वासी नेगोशिएशन। ये कहीं ना कहीं क्रिटिकल थे to this whole theory of the liberal institutionalism. तो इन्होंने कहा था काफ़ी सारी नेशन स्टेट्स ऐसी होती हैं जो इंटरनली तो कुछ और सोच रही होती हैं, कुछ और कर रही होती हैं, बट वो ऐसा ना दिखे कि हम स्पॉइलर हैं किसी भी तरीके की ग्लोबल नेगोशिएशन टॉक्स के, इसलिए वो दिखाने के लिए उस स्ट्रीम को फॉलो करते हैं। मतलब पार्टिसिपेट तो करेंगे यूनाइटेड नेशन के अंदर, डेलिब्रेशन भी करेंगे, बट उनके एक्शंस कंप्लीटली डिफरेंट होते हैं। जैसे कि आप पाकिस्तान का एग्जांपल ले लीजिए, चाइना का एग्जांपल ले लीजिए। चाइना भी तो जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशनलिज्म उसका पार्ट है, यूनाइटेड नेशन का पार्ट है, और बाकी जो भी इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स उनके पार्ट है चाइना, बट स्टिल क्या करता है वो साउथ चाइना सी के अंदर हो या इंडो पैसिफिक के अंदर हो या फिर रीजन में देख लीजिए, एक्सपेंशनिज्म की पॉलिसी लेके चलता है। इसी तरीके से पाकिस्तान भी एक बार को पार्ट हो सकता है मल्टीपल ऑर्गेनाइजेशन का, स्टिल वो प्रमोट करता है स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म को। तो वो लोग वहाँ पे कुछ और दिखाते हैं और इंटरनली जो एक्चुअल उनके एक्शंस होते हैं वो कम्प्लीटली डिफरेंट होते हैं। तो यही आइडिया है क्वासी नेगोशिएशन का बाय दी जोसेफ नोजी। बाकी एक है इंग्लिश स्कूल के स्कॉलर हमारे पास जो कि I think Hedley Bull थे, इनकी एक बुक थी एनार्किकल सोसाइटी। तो इनका ये बहुत हद तक जो idea similar as per the Woodrow Wilson, जैसे उन्होंने कहा था कि इंस्टीट्यूशन कन्वर्ट कर सकती हैं jungle of the international politics को जू में, वही बात इन्होंने कही थी कि institutionalism has converted anarchy into the anarchical society. मतलब क्या कि एनार्की थी पहले कंप्लीटली, पहले किसी के ऊपर किसी का कोई रूल नहीं चलता था, सब कुछ बहुत ही अनरेगुलेटेड था, काफ़ी रैंडम था। बट विद दी टाइम जब इंस्टीट्यूशंस आ गई उसके बाद ये एनार्की एनार्किकल सोसाइटी में कन्वर्ट हो गई है। मतलब अब एनार्की तो है, आज भी इंटरनेशनल एरिना में कोई सेंट्रलाइज अथॉरिटी नहीं है रेगुलेट करने के लिए, लेकिन समाज बन गया है। और समाज हम कब कहते हैं बन जाता है? जब लोग सेल्फ रेगुलेट करते हैं खुद को, जब लोग उस रीज़न को यूज़ करते हैं, ठीक। That is why it is called as the anarchical society, that nation states has assume the responsibility to contain their own behaviour by themselves only. तो कोई और तो कंट्रोल नहीं कर रहा, बट खुद से वो अपने आप को सेल्फ कंटेन कर रहे हैं। बाकी रियलिस्ट के बारे में देख लेते हैं क्या उनका मानना है अकॉर्डिंग मतलब इंस्टीट्यूशनलिज्म को लेके। तो रियलिस्ट भी देखो कुछ हद तक तो ये वाली जो फेथ है शेयर करते हैं कि इंस्टीट्यूशनलिज्म की वजह से कुछ हद तक पीस एंड कोऑपरेशन आ सकता है, ठीक। But they think that institutions are the extension of the states. But देखिए मान के चलिए इस बात को समझिए कि लिबरल्स के अकॉर्डिंगली तो इंस्टीट्यूशन जो है वर्क करती हैं independent of the nation states. मतलब यूएसए हो या फिर सोमालिया हो, दोनों को एक ही तरीके से ट्रीट करेगा यूनाइटेड नेशन, ऐसा मानना है लिबरल्स का। बट रियलिस्ट कहते हैं जी ये आपकी बात गलत है, दो आपके जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो वर्क करते हैं कुछ हद तक अपने पॉजिटिविटी इंक्रीज करने के लिए, बट यूएसए का जो कंट्रोल है वो कंट्रोल सोमालिया या सूडान या किसी और अफ्रीकन कंट्री का नहीं एग्जर्ट हो सकता ऑन द इंस्टीट्यूशंस। तो नेशन स्टेट अपने अकॉर्डिंगली क्या करते हैं, मैनिपुलेट करते हैं जो मल्टीलेटरल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, सुपर नेशनल एंटिटीज़ होती हैं उनको, ऐसा मानना था रियलिस्ट का। तो वही वाली बात आ गई ना, statism, nation state at the foremost of everything. Realist उसी चीज़ को रखते हैं, तो उसी कॉन्टेक्स्ट में आप यहाँ पे समझने की कोशिश कीजिए कि नेशन स्टेट सबसे पहले आएगी as per the realist, institution को भी बस वो मैनिपुलेट ही कर रहे होंगे नेशन स्टेट्स। बाकी लिबरल्स का तो काफ़ी ज़्यादा फेथ था इस बात पे कि इंस्टीट्यूशन अगर हम बनाएंगे तो उससे पीस आ सकता है। फिर आता है हमारे पास Sociological Liberalism. नाम से क्लियर है, सोशियोलॉजिकल क्या होता है, सोसाइटी टू सोसाइटी इंटरेक्शन, जिसे हम कहते हैं ट्रैक टू डिप्लोमेसी। ये सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिल सकती है in the western Europe, mainly European Union में, और आज के टाइम में आसियान के अंदर भी देखने को मिल रही है, ठीक। तो जेम्स रोजनो करके एक थिंकर हैं, स्कॉलर हैं, इनका मानना है we are living in a society centric world, मतलब यहाँ पे समाज सेंटर में है और उसके अराउंड सारे के सारे पॉलिटिक्स थिंग जो है वो रिवॉल्व कर रही हैं। तो वैसे बात कुछ हद तक सही भी है, जहाँ पे people to people relation strong होते हैं, जैसे इंडिया नेपाल है, तो इंडिया नेपाल के पीपल टू पीपल रिलेशन इतने स्ट्रॉन्ग थे, जबकि नेपाल के अंदर एक ऐसी गवर्नमेंट भी आई थी जिनके रिटोरिक्स काफ़ी एंटी इंडियन थे, उसके बाद भी रिलेशंस रून नहीं हुए, डिटेरियोरेट नहीं हुए, क्योंकि सोसाइटी टू सोसाइटी जो रिलेशंस होते हैं वो काफ़ी हद तक डिटरमाइन करते हैं कि जियोपॉलिटिकल रिलेशंस क्या रहेंगे कंट्रीज़ के बीच में। देखो एक बात आपने ये भी देखी होगी कि इंडिया और रशिया के बीच में जो पीपल टू पीपल रिलेशंस है ना, भले ही टूरिज्म इतना ज़्यादा नहीं है, ट्रेड बहुत ज़्यादा नहीं है, यहाँ तक कि इकोनॉमिक जो Interdependence है वो तो बहुत ही कम है इंडिया और रशिया के बीच में, स्टिल लोगों का जो पॉजिटिविस्ट एक तरीके से अप्रोच है या ओपिनियन है टूवर्ड दी रशिया, उसकी वजह से इंडिया रशिया के रिलेशन हमेशा अच्छे बने रहते हैं। तो वो बहुत बड़ा रिफ्लेक्शन है कि सामाजिक अगर रिश्ते अच्छे हैं, सोसाइटी सोसाइटी रिलेशन अच्छे हैं, तो ऐसे में पॉलिटिकल रिलेशन ऑटोमेटिकली अच्छे रहते ही हैं। सो, इसी को फर्दर इंटरप्रेट करते हुए जॉन बर्टन करके थिंकर हैं, उन्होंने क्या कहा था, स्कॉलर हैं, उन्होंने अपना मॉडल दिया था कोब वेब मॉडल, जिन्होंने कहा था कि world has become society centric. Same बात है, ठीक है। और कोब वेब मॉडल क्या होता है? कोब वेब मॉडल वही होता है कि आज के टाइम पे हम जो इंटरेक्शन करते हैं वो मल्टीपल स्ट्रीम में करते हैं। ऐसा नहीं है कि, आ, वन वे इंटरेक्शन हो रहा है सिर्फ कि मिलिटरिस्टिक, आ, इंटरेक्शन है या फिर इकोनॉमिक है, बल्कि मल्टीपल टाइप्स ऑफ इंटरेक्शन हो रहे हैं between the countries. So India Nepal का एग्जाम्पल हो गया, या फिर नॉर्थ अमेरिकन नेशंस का, जैसे कि देखा जाएगा तो, अ, यूएस एंड कनाडा मेनली, इनके बीच में पीपल टू पीपल रिलेशन बहुत स्ट्रॉन्ग है, इसलिए इनकी गवर्नमेंट भी कोई सी गवर्नमेंट आए, कोई सी भी आइडियोलॉजी रहे, इनके रिलेशन रून नहीं हो सकते। कार्ल ड्यूश ने इसी के आगे बढ़ाते हुए प्रोसीड करते हुए कम्युनिकेशन थ्योरी दी थी। फिर हम देखेंगे क्या होता है कम्युनिकेशन थ्योरी। उससे पहले हम समझ लेते हैं कि सिक्योरिटी कम्युनिटी क्या होता है, ठीक। सो ये कॉन्सेप्ट भी कार्ल ड्यूश ने किया था सिक्योरिटी कम्युनिटी का। इन्होंने कहा था जब बहुत रिलेशंस हाई लेवल पे पहुंच जाते हैं, बहुत high level of trust build हो जाता है दो कंट्रीज़ के बीच में या फिर मल्टीपल कंट्रीज़ के बीच में, क्यों होगा वो? वो तब होगा जब पीपल टू पीपल रिलेशन बहुत ही स्ट्रेंथन हो जाएंगे। तो ऐसे में वो कंट्रीज़ बिल्ड कर लेती हैं एक काइंड ऑफ सिक्योरिटी कम्युनिटी। अब समझने की कोशिश कीजिएगा, सिक्योरिटी कम्युनिटी ऐसी कम्युनिटी होती है जिसके अंदर जितनी नेशन स्टेट्स आती हैं वो एक दूसरे को अपना थ्रेट नहीं मानती हैं, उनके लिए कोई और कॉमन थ्रेट होता है, और ये सिक्योरिटी कम्युनिटी बिल्ड होती है विद दी कम्युनिकेशन। तो इसलिए कहते हैं इसे कम्युनिकेशन थ्योरी, और वो लीड करती है towards the building of the security community. तो कम्युनिकेशन सबसे बड़ा तरीका है लोगों का आपस में कम्युनिकेशन होना, इंटरेक्शन होना, कितनी डिप्लोमेटिक विजिट्स हो रही हैं, समिट्स हो रही हैं, लेटर एक्सचेंजेस हो रहे हैं, फ़ोन कॉल्स हो रहे हैं। तो ये सब रिफ्लेक्शन है कि कितना ज़्यादा वहाँ पे कम्युनिकेशन है, और वही ग्रेजुअली बिल्ड कर देता है सिक्योरिटी कम्युनिटी को। और ये आज के टाइम हमें देखने को मिल रहा है इन दी आसियान और यूरोपियन यूनियन तो एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है इस चीज़ का। सो एग्जाम्पल यहाँ पे है EU is a security community, ASEAN is also in the process emerging as the security community. बाकी देख लेते हैं थोड़ा सा और सिक्योरिटी कम्युनिटी के बारे में जान लेते हैं। तो इसको कहते हैं सिक्योरिटी डिलेमा का। अब स्टार्टिंग में हमने देखो डिस्कस किया था सिक्योरिटी डिलेमा के बारे में, जहाँ पे दो कंट्रीज़ के बीच में ट्रस्ट डेफिशिट होता है, जो एक दूसरे को अपना थ्रेट मानते हैं, राइवल मानते हैं। अगली कंट्रीज़ ने मान के चलिए दो राइफल खरीद ली, तो जो पहली कंट्री वो चार राइफल खरीदती है, और चार खरीदने देख अगली कंट्री आठ राइफल खरीदती है। तो ये तो क्या हो गया, आर्म्स रेस हो जाता है। अल्टीमेटली क्या होता है, वॉर भी हो जाता है। But security community completely opposite है इसका। वहाँ पे वो एक दूसरे को ऐसे देखते हैं कि उसने दो राइफल खरीद ली तो ठीक है, ये मेरे भी यूज़ में आएगा जब हमें कोई और कॉमन थ्रेट परेशान करेगा आगे जाके। तो this is called the idea of the security community. बाकी ways to build the security community that is called the communication, इसलिए इसे कहते हैं कम्युनिकेशन थ्योरी। सो यहाँ पे जितना ज़्यादा कम्युनिकेशन होगा उतने ही स्ट्रेंथन होंगे रिलेशंस।
सो ये अब देख लेते हैं अपनी जो नेक्स्ट थ्योरी है जो कि है Functionalism करके, इसके बारे में जान लेते हैं। So the experiment of the EU is the basis of the theory of Functionalism. तो यूरोपियन यूनियन ही आप कह सकते हैं कि Functionalism को लाने के बाद ईयू नहीं लाया गया था। ईयू के सक्सेस होने के बाद समझ में आया कि यार Functionalism की थ्योरी बहुत बढ़िया हो सकती है जो हम और जगहों पे भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं, जिससे कि peace and parity we can achieve in the different regions of the world. ठीक, तो देख लेते हैं इसके बारे में फर्दर कि क्या है ये। तो इसको कहा जाता है पीस बाय पीसेस। अब ये ही एक छोटी सी लाइन इसको डिफाइन कर देती है कि पीस लाने के लिए छोटे-छोटे पीसेस को आपको फॉलो करना पड़ेगा। मतलब ये मत सोचो, देखो छोटा एग्जांपल लेते हैं, like between the Indian Pakistan बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स एग्जिस्ट करते हैं आज के टाइम पे। तो हम सीधे ये नहीं सोचते कि हम सीधे जम्मू कश्मीर या जो भी टेरिटोरियल कॉन्फ्लिक्ट्स हैं उनको रिजॉल्व कर लेते हैं पहली बार में जाके। हम इसको ऐसे लेते हैं कि पहले हम क्या करते हैं, थोड़ा सा आपस में टूरिज्म बढ़ाते हैं, उसके बाद जो डिप्लोमेटिक समिट्स होती हैं उनको बढ़ाते हैं, पीपल टू पीपल रिलेशंस को प्रमोट करते हैं, उसके बाद जो हमारी, अ, diplomacy regarding the rivers and the water sharing agreements उस पर वर्क करते हैं, फिर इकोनॉमिक Interdependence बढ़ाते हैं जिसमें हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट या फिर सार्क को आगे बढ़ा के, फिर अल्टीमेटली जब रिलेशंस हल्के हल्के ग्रेजुअली बिल्ड होंगे तो अल्टीमेट हमारा स्टेप होगा जो हम टेरिटोरियल जो कॉन्फ्लिक्ट है दोनों कंट्रीज़ के बीच में उसको रिजॉल्व करेंगे। तो ये एक एग्जाम्पल था, एक तरीका था समझाने के लिए कि how we can achieve peace by pieces. तो आप डायरेक्टली जाके करेंगे कुछ भी तो वो चीज़ नहीं पॉसिबल हो पाएगी। तो यही Functionalism की थ्योरी कहती है कि आप ग्रेजुअली स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को करिए, और जब आप एक छोटा अचीवमेंट हासिल कर लेंगे, आपकी लाइफ में भी होता है ना, जब हम कोई छोटी चीज़ अचीव कर लेते हैं हमें मोटिवेशन मिलता है, हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम बड़ा भी कुछ कर सकते हैं उसके बाद। ठीक, सीधे आप सोचोगे कि यार मैं सबसे बड़ी चीज़ कर लूँ तो हो सकता है आप उसमें फेल हो जाएँ और बहुत ही ज़्यादा आप डिसहार्टेंड हो जाएँ, तो उससे बहुत ज़्यादा दिक्कत भी हो जाएगी और फिर आपका पूरी तरीके से जो मनोबल होता है, मोरल होता है, वो इतना डाउन हो जाएगा कि आप फिर कुछ और कर ही नहीं पाएंगे। तो that's why piece by pieces सिर्फ इसमें ही इंपॉर्टेंट नहीं है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, it is also important in your personal life. ठीक, तो इसको लेके भी समझ के चलो। बाकी देख लेते हैं कि क्या कहते हैं इसके अंदर। सो ये कहते हैं कि पहले तो आप क्या करो, इश्यूज जो भी हैं कंट्रीज़ के बीच में उनको सेग्रीगेट कर लो, low politics as well as the high politics. ये बात मैंने आपको समझा दी है। लो पॉलिटिकल इश्यूज क्या होते हैं कि भाई फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नहीं हो पा रहा या किसी तरीके का मोस्ट फेवर्ड नेशन को लेकर कॉन्फ्लिक्ट है दो कंट्रीज़ के बीच में, जिसमें बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रोवर्सी या पॉलिटिकल हीट इन्वॉल्व नहीं होती है। And then comes the issues of the high politics, जैसे टेररिज्म है, टेरिटोरियल कंसर्न्स हैं, मिलिटरिस्टिक डिस्प्यूट्स हैं। ठीक है, उसके बाद क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि पहले आप इनिशिएटिव लीजिए किस चीज़ के लिए, नॉन पॉलिटिकल क्लासेस के लिए। मतलब वही वाली बात आ जाती है पीपल टू पीपल रिलेशंस। तो जैसे हम कहते हैं क्रिकेट डिप्लोमेसी या फिर, अ, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ के साथ इंडिया की चलती है बुद्धिस्ट डिप्लोमेसी, है ना। तो आप कल्चरल टर्म्स बढ़ाइए, technicians, scientist, artist, athletes, Bollywood diplomacy, cinema वगैरह, म्यूजिक या फूड, क्यूजीन, इन सबको प्रमोट कीजिए। तो उससे क्या हो जाएगा, एक पूरा का पूरा इकोसिस्टम बिल्ड हो जाएगा जो काफ़ी ज़्यादा कैसा होगा, फ्रेंडली होगा, काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव होगा, जिससे कि आप बड़ी चीज़ों को भी रिजॉल्व कर पाएंगे बाद में जाके। उसके बाद cooperation the low political issues क्या होगा, उससे बेनिफिट मिलेंगे, उसका स्पिल ओवर इफेक्ट मिलेगा, तो हम आगे के जो इश्यूज हैं उस पर भी वर्क कर सकते हैं। एंड then वही वाली बात, स्पिल ओवर इफेक्ट देखने को मिलेगा तो आप अदर एरियाज में भी जा सकते हो अपनी कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के लिए।
तो इससे रिलेटेड कुछ स्कॉलर्स हैं जो कि आपको ध्यान रखने हैं। इसमें आते हैं रिचर्ड कॉब्डेन, वो क्या कहते हैं, कीप दी पॉलिटिशियंस आउट। तो देखो रिचर्ड कॉब्डेन का मानना यह है कि जो नॉन पॉलिटिकल क्लास है, जो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, सच एज एथलीट्स हैं, आर्टिस्ट हैं, टेक्नीशियंस हैं, ठीक है, तो उन लोगों को हमें कहीं ना कहीं कमांड दे देना चाहिए, लीडरशिप दे देना चाहिए between the two countries to improve their relations. तो इसीलिए रिचर्ड कॉब्डेन कहते हैं पॉलिटिकल क्लास को बाहर रखिए, क्योंकि पॉलिटिशियंस के पास हमेशा होते हैं हिडन एजेंडास और वो यूज़ कर सकते हैं इस तरीके के इश्यूज़ को अपने पॉलिटिकल गेन्स के लिए, जो कि हम देखते रहते हैं मल्टीपल कंट्रीज़ में डिफरेंट टाइम्स पे इलेक्शन जब भी आते हैं तो हर कंट्री की बात है, हर पॉलिटिकल लीडर की बात है, वो इन सेंसिटिव इश्यूज़ को यूज़ कर लेते हैं कहीं ना कहीं अपने वोटिंग बेस को बढ़ाने के लिए, एक्सपेंड करने के लिए। तो उसी कॉन्टेक्स्ट में आप समझिए रिचर्ड कॉब्डेन की वाली line, keep the politicians out. And G D H Cole क्या कहते हैं, ये तो कहते हैं फंक्शनल सोवरेनिटी होनी चाहिए। ये तो बहुत ही एक्सट्रीम चले जाते हैं, देखने का मतलब ये है। ये तो कहते हैं अगर इंडस्ट्रीज़ हैं, इंडिया के अंदर कोई इंडस्ट्री है, चाइना के अंदर कोई इंडस्ट्री है, मान के चलिए कि कोई टेक बेस्ड इंडस्ट्री है, तो ये तो इस हद तक चले जाते हैं कि जो टेक बेस्ड इंडस्ट्रीज़ हैं वो खुद से ही पॉलिसीज़ बना के खुद से ही एग्रीमेंट कंक्लूड कर लें, इतनी पावर दे दो आप। लेकिन ये तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये तो फिर जो whole idea of the nation state है, सोवरेनिटी है, उसी को वायलेट कर देगा। बाकी David Mitrany in the book the functional theory of politics, ये बहुत बड़े इसके स्कॉलर हैं, इन्होंने ये आइडिया दिया था। सो इसमें हम देखते हैं एक example, the composite dialogue between the India and Pakistan. अच्छा, एक बार ये ट्राई भी किया गया था इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, सिर्फ ऐसा ही नहीं कि सिर्फ, अ, टीयर वन या ट्रैक वन डिप्लोमेसी को छोड़ के ऐसा कोशिश की गई थी कि हम comprehensive as well as the composite dialogue, अ, करेंगे between both the countries to improve the relations, but वो कहीं ना कहीं फेल्ड हो गया। और फेल्ड होने के पीछे आपको वजह पता ही है, क्योंकि जो पॉलिटिकल क्लास है दोनों कंट्रीज़ में ही, उसके अंदर पॉलिटिकल बिल की थोड़ी सी कमी है रिलेशंस को इंप्रूव करने के लिए। और टेररिज्म तो सबसे बड़ा मुद्दा है ही from the side of the Pakistan. फिर आता है हमारे पास Interdependence स्कूल। ये तो काफ़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड स्कूल है, ये तो सिंपल सी बात कहते हैं कि आप इकोनॉमिक रिलेशंस को बढ़ा दीजिए, और इकोनॉमिकली दो कंट्रीज आपस में बहुत ही ज़्यादा जब ट्रेड कर रही होंगी तो वो दोनों कंट्रीज़ कभी वॉर पे जाएंगी नहीं, और दोनों के बीच के रिलेशन जो हैं बढ़िया कॉर्डियल ही रहेंगे। सो एक तरीके जब ये ट्रेड को, इकोनॉमी को इतना ज़्यादा, आ, रखते हैं, आ, प्राइमरी पे, तो इसका मतलब हम कह सकते हैं, इसको लिंक कर सकते हैं with the neo liberal idea के साथ, क्योंकि नियो लिबरल आइडिया का मतलब ही क्या है, मार्केट फंडामेंटलिज्म। उनके लिए उनको लगता है, नियो लिबरल्स को लगता है कि मार्केट को आप सोवरेन बना दो, उसके बाद सोसाइटी की सारी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएंगी। लाइकवाइज जो Interdependence स्कूल है वो कहता है कि आप इकोनॉमी को बिल्कुल, आ, फ्री हैंड दे दीजिए, उसके साथ इंटरनेशनल एरिना की, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की सारी कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व हो जाएंगी। और ये कहीं ना कहीं एमर्ज भी तभी हुआ है नाइनटीन सेवेंटीज़ एटीज़ में। और इसको आप समझने की कोशिश कीजिए कि किस तरीके से Interdependence स्कूल जो है वो फर्दर प्रोसीड करता है यूएसए की हेजेमनी को। Interdependence स्कूल कहता है कि आप बात मानिए डब्ल्यूटीओ की, वर्ल्ड बैंक की, आईएमएफ की, और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कीजिए, ओपन सीज रखिए, कोई, कोई तरीके का बैरियर नहीं होना चाहिए ट्रेड में। सो ये सारे जो आइडियाज़ हैं, क्योंकि यूएसए स्टिल डोमिनेट करता है जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन हो या पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन हो, mainly economic institution like WTO हो गया, आईएमएफ हो गया, वर्ल्ड बैंक हो गया। तो जब कंट्रीज ये मान के चलेंगी कि यार इकोनॉमिक की इंटरडिपेंडेंसी एकमात्र तरीका है पीस और कोऑपरेशन को अचीव करने का, तो वो लोग बात मानेंगे, डब्ल्यूटीओ की बात मानेंगे, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी करेंगे। और उस चीज़ को कौन कंट्रोल कर रहा है, पूरे पैराडाइम को, पूरे नैरेटिव को? यूएसए।
सो, इसीलिए कहते हैं कि ये जो स्कूल है, या न्यू लिबरल पॉलिसी कह लो या Interdependence का स्कूल कह लो, दो आपको सुनने में और, अ, दिखने में लग सकता है कि हमारे इंटरेस्ट को सिक्योर कर रहा है, बट अल्टीमेटली जो ब्रॉडर पिक्चर है वो ये दिखाती है कि ये यूएसए की हेजेमनी को ही फर्दर प्रोसीड कर रहा है, ठीक है। और ये सिर्फ यूएसए के साथ नहीं है, चाइना भी क्या करता है, चाइना कहता है कि ठीक है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में ज्वाइन कीजिए, आपका इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा, आपका इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड होगा। सो आपको क्या लगता है कि क्या सबके लिए फ़ायदेमंद है belt and road initiative? China अपनी हेजेमनी को प्रोसीड करना चाहता है, China want to challenge the USA, तो इसलिए चाइना वो सब तरीके लेके आया है जिसमें एशियन डेवलपमेंट बैंक हो गया, या फिर ब्रिक्स बैंक हो गया, या फिर बी आर आई का पूरा इनिशिएटिव हो गया। तो वो सब चाइना के लिए, उनका एम ये नहीं है कि, अ, China want to, uh, develop the developing countries, उनको हेल्प करना चाहता है। चाइना का सिंपल मतलब है कि चाइना उस वाले पैराडाइम को बिल्ड करना चाहता है जिसमें सबको ऐसा लगे कि वो उनका फ़ायदा हो रहा है, बट अल्टीमेटली चाइना के इंटरेस्ट सिक्योर हो जाएँ। तो ये हर कंट्री का एम ऑब्जेक्टिव होता ही है, मेनली वो कंट्रीज जो सुपर पावर बनना चाहते हैं। Then comes the, uh, scholar like Thomas Friedman, जिन्होंने आइडिया दिया था गोल्डन आर्चेस थ्योरी का। इसको बस ध्यान रखना है कि गोल्डन आर्चेस थ्योरी किसने दी थी, थॉमस फ्रीडमैन ने दी थी। क्या कहा था इन्होंने? कहा था people will prefer to stand in the queue for burger rather than the border. तो इनका मानना ये था कि इकोनॉमी की इतनी ज़्यादा पावर होती है कि अगर दो कंट्रीज़ के बीच में मैकडोनल्ड की चेन है तो लोग कहीं ना कहीं वो बर्गर खाने के लिए लाइन में खड़ा होना प्रीफर करेंगे, यहाँ तक कि बॉर्डर पर नहीं जाना खड़ा, मतलब बॉर्डर पर जाके खड़ा होना प्रीफर नहीं करेंगे, ठीक है, लड़ाई लड़ने के लिए। मतलब क्या है, सिंबॉलिक बात है, ऐसा नहीं है कि बर्गर खा रहे हैं सब लोग बैठ के, बॉर्डर पे कोई नहीं जा रहा। सिंबॉलिकली एक तरीके से उन्होंने ये बात कहने की कोशिश की थी कि लोग प्रीफर करते हैं economic prosperity rather than going on to the war with some other country. जैसे कि अभी यूक्रेन और रशिया के बीच में बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक Interdependence होता, दोनों के बीच में बहुत ही हाई लेवल का एक्सचेंज हो रहा होता, गुड्स सर्विसेज का, पीपल टू पीपल मूवमेंट होता, तो कहीं ना कहीं वही लोग नहीं चाहते कि लड़ाई हो जाए, क्योंकि लड़ाई हो जाती तो उनके सारे के सारे इकोनॉमिक जो प्रॉस्पेरिटी वो डिस्टर्ब हो जाती एकदम से। बट इतना ज़्यादा Interdependence था नहीं, तो इसलिए वॉर पे जाने से पहले ज़्यादा सोचा भी नहीं गया। बट यूएसए और चाइना या इंडिया और चाइना, वो लोग वॉर पे नहीं जा सकते क्योंकि इनके बीच में इकोनॉमिक रिलेशन बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। इसलिए रिटोरिक्स तो कितने भी हो जाएंगे, छोटी मोटी स्कर्मिशेस भी हो जाएंगी around the border, but these countries can not go on the full fledged war. और मेन रीज़न यही है Interdependence का इनके बीच में। उसके बाद रिचर्ड रोसक्रेंस का आइडिया आता है ऑफ द ट्रेडिंग स्टेट्स। ये तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आइडिया है और देखो समझने लायक भी है। तो ये कहते हैं कि बिना आर्म्स के भी हम कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा वेटेज, अ, एक्वायर कर सकते हैं इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में। तो ये एग्जांपल लेते हैं जापान का एंड जर्मनी का, जिन्होंने बताया कि मिलिट्रिस्टिक ये कंट्री अब बहुत ज़्यादा एडवांस तो नहीं है दोनों ही, जापान जर्मनी, बट स्टिल इनकी इकोनॉमी इतनी पावरफुल है कि ये अपना एक से रखते हैं, अपना एक होल्ड रखते हैं इन दी इंटरनेशनल पॉलिटिक्स या किसी भी तरीके की नेगोशिएशन में। अब जब ईरान के साथ एक, अ, डील हुई थी जिसे हम कहते हैं जॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव डील, जो न्यूक्लियर वेपन्स को रोकने के लिए हुई थी, ईरान डेवलप ना करे, तो पी फाइव कंट्रीज़ के साथ साथ जर्मनी भी था उसमें। तो जर्मनी का क्या काम था, बट स्टिल जर्मनी वहाँ पे आया था नेगोशिएशंस में, ठीक, क्योंकि उसकी इकोनॉमिक पावर, इकोनॉमिक वेटेज इतनी है, इसलिए उनको इन्वाइट किया जाता है बड़ी बड़ी नेगोशिएशंस के अंदर।
जी सेवन के अंदर ये सारे कंट्रीज मेंबर हैं। वर्ल्ड की पॉलिटी, वर्ल्ड की इकोनॉमी को ये लोग डिफाइन कर रहे हैं, डिटरमाइन कर रहे हैं, उसके रूट को बात कर रहे हैं, रूट कैसे चलना चाहिए उस चीज़ का। तो इसलिए ट्रेडिंग स्टेट्स का आइडिया इसीलिए कहते हैं रिचर्ड गॉस्किंस कि कंट्रीज़ को आज के टाइम पे अपने आप पर फोकस करना चाहिए, ना कि मिलिटरिस्टिकली वे में बिल्ड करने के लिए, प्रोसीड करने के लिए, बल्कि इकोनॉमिकली ग्रोथ करना चाहिए। इकोनॉमिकली ग्रो करोगे तो ऑटोमेटिकली आपकी पावर बढ़ जाएगी। और जो जो country hard power, hard power मतलब आर्मी मिलिट्री पे बहुत ज़्यादा रिलाई करती है, उस कंट्री की लॉन्ग टर्म में जो हेजिमनी है या पावर है वो डिक्रीज़ हो ही जाती है। एग्जाम्पल के तौर पे सिंपल एग्जाम्पल ये देते हैं, अफगानिस्तान में इन्वेजन किया था यूएसएसआर ने, उसके बाद यूएसएसआर दो से तीन साल के अंदर ही पूरा उसका क्या हुआ, डिसइंटीग्रेशन हो गया। यूएसए ने वियतनाम में इंटरवेंशन किया था, यूएसए ने अफगानिस्तान के अंदर इंटरवीन किया, यूएसए की हेजिमनी को भी बहुत अच्छे से ब्लो मिला है उसके बाद। ठीक, तो आप सिंपली ऐसा नहीं है कि आर्मी या मिलिटरिस्टिक मैनर पे ही अपने आप को बिल्ड करते जा रहे हैं, you also have to focus on your economic gains. फिर आती है हमारे पास डेमोक्रेटिक पीस थ्योरी। ये तो काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, इसमें माइकल डॉयल जो हैं वो इसके प्रोमिनेंट स्कॉलर हैं और इन्होंने बुक कौन सी लिखी है, democratic peace, liberalism and the world politics. और ये किसके आइडियाज़ पे बेस्ड है? सो देखो इसमें जो है ना आइडियाज़ पे बेस्ड है ऑफ the Immanuel Kant, जिन्होंने बात की थी रिपब्लिकनिज्म की, मतलब वो नेशन स्टेट्स, वो कंट्रीज़ जहाँ पर रिपब्लिकनिज्म होगा या फिर डेमोक्रेसी होगा, जहाँ पे लोग डेलिबरेट करेंगे किसी भी डिसीजन को लेने से पहले, वो कंट्रीज़ आपस में वॉर पे नहीं जाती हैं। इसका थ्योरी का मानना यही है। लेकिन माइकल डोयल जो है इसके प्रोमिनेंट स्कॉलर हैं, तो अगर क्वेश्चन में आता है कि which of the following scholar has given the democratic peace theory, तो उसका आंसर माइकल डोयल ही होगा। ठीक, बाकी देख लेते हैं आगे कहती क्या है थ्योरी। सो the scholars हैं of the democratic peace theory, वो कुछ बात सजेस्ट करते हैं। वो कहते हैं डेमोक्रेसी जो है वो जोन ऑफ पीस होता है, मतलब अगर दो डेमोक्रेसीज आसपास एग्जिस्ट करती हैं तो उसको हम कह सकते हैं कि पीस रहेगा वहाँ पे, वहाँ पे ऐसे कॉन्फ्लिक्ट, लड़ाई वगैरह नहीं होंगी इतनी ईजिली। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे सबसे बेस्ट हम कह सकते हैं इस समय वेस्टर्न यूरोप है और नॉर्थ अमेरिका है। तो in democracy people develop the habit of resolving dispute through dialogue rather than force. Deliberation, dialogue, ये सब इंपॉर्टेंट होता है, सीधे युद्ध पे नहीं जाते। अब भी देखो ना, अभी फार्म प्रोटेस्ट हुए थे तो उसमें सीधे ऐसा नहीं है कि आ, भाई पैरामिलिट्री या पुलिस को फुल फ्लेज्ड पावर दे दिया, फ्री हैंड दे दिया गवर्नमेंट ने और सब एक दूसरे पे मारपीट पर उतर आ रहे हैं। डेमोक्रेटिक कंट्री है, इसलिए डेलिब्रेशन हुआ, डायलॉग हुआ, नेगोशिएशन हुआ, उसके बाद उस चीज़ का रिजोल्यूशन भी हुआ। तो उसी छोटे से जो इंसिडेंट है उसको इम्प्लीमेंट करके देखो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स पे, इंटरनेशनल लेवल पे भी अगर कोई तरह की कॉन्फ्लिक्ट राइज होती है बिटवीन दी टू डेमोक्रेसीज, तो वो कंट्रीज ये कोशिश नहीं करेंगे सीधे भाई मिलिट्री वॉरफेयर लॉन्च कर दिया, लड़ाई पे चले गए। पहले वो बात करेंगे नेगोशिएट करने के, किसी भी मिडिल पाथ को निकालने की। That's why कहा जाता है कि जब डेमोक्रेसीज होती हैं वो सीधे लड़ाई पे ना जाके पहले डेलिब्रेशन करती हैं, और वहाँ पे पब्लिक ओपिनियन भी मैटर होती है। अगर पब्लिक ओपिनियन ऐसा बिल्ड हो गया कि हमें वॉर पे नहीं जाना है, तो ऐसे में जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वॉर पे जा ही नहीं सकती। भाई उनको भी तो इलेक्शन जीतने हैं कल को जाके, वोट चाहिए। अच्छा पब्लिक ही नहीं चाह रही आप वॉर पे जाइए तो आप कैसे वॉर पे चले जाओगे? तो इसलिए रेस्ट्रेंट को जो है कहीं ना कहीं प्रैक्टिस करना पड़ता है। अभी रशिया के अंदर अगर प्रॉपर डेमोक्रेसी होती तो रशिया इतने लंबे टाइम तक लड़ाई नहीं लड़ पाता, क्योंकि पब्लिक जो ओपिनियन है वो कहीं ना कहीं अब सेंटीमेंट जो है वो एंटी वॉर हो गए हैं रशिया के अंदर भी। जैसे कि जब नाइनटीन सिक्सटीज़ सेवेंटीज़ में यूएसए ने वियतनाम के अंदर इन्वेजन कर रखा था, तो स्टार्टिंग में तो बहुत सपोर्ट थी इस इन्वेजन के लिए, but with the time public sentiment जब एंटी वॉर हुए, एंटी इन्वेजन हुए, तो ग्रेजुअली यूएसए को विड्रॉ करना पड़ा फ्रॉम द वियतनाम। अगर यूएसए भी एक तरीके की डिक्टेटरशिप टोटलिटेरियन स्टेट होता तो यूएसए लड़ता ही रहता और पच्चीस तीस साल वियतनाम के अंदर, लेकिन क्योंकि पब्लिक ओपिनियन बहुत ही अगेंस्ट हो गया था, और यही कहा जाता है कि one of the most significant reason था behind the withdrawal of the USA from the Vietnam, public opinion, ठीक। बाकी in democracy there is a freedom of speech and expression, तो पॉसिबिलिटी देखी जाती है critical examination of the foreign policy. सही बात है, फॉरेन पॉलिसी आपकी कैसी है उसको क्रिटिकली एग्जामिन कर सकते हैं, क्योंकि सिंपल ऐसा नहीं है कि जो पॉलिटिकल लीडरशिप है वही एग्जामिन कर रही है, थिंक टैंक्स हैं, फॉरेन पॉलिसी बेस्ड एनजीओज हैं या फिर सिविल सोसाइटीज़ हैं, ये लोग भी अपने जो है इनपुट्स देती हैं और ये लोग भी सजेशन देती हैं, सही है। बाकी हम बात कर लेते हैं अपनी आज की जो लास्ट थ्योरी है वो की है Complex Interdependence. इसके बारे में जान लेते हैं ये क्या होता है और कैसे डिफरेंट है फ्रॉम द Interdependence. तो पहले जानिए इसके स्कॉलर्स के बारे में जो कि हैं Robert Keohane and Joseph Nye. Book कौन सी इनकी? पावर एंड Interdependence. तो scholars associated with the complex interdependence का नाम ध्यान रखेंगे आप, Robert Keohane and Joseph Nye. बाकी क्या कहते हैं ये कि nations have become interdependent but it does not mean that the conflicts have been resolved. अब इसका मतलब समझो, ये Interdependence का मतलब तो सिंपल ये था कि इकोनॉमिकली दो कंट्रीज आपस में इंटरडिपेंडेंट हो गई हैं, इसका मतलब उनके बीच में काफ़ी पीस है, काफ़ी फ्रेंडली रिलेशंस हैं और कोई तरीके का कॉन्फ्लिक्ट एग्जिस्ट नहीं करता। लेकिन Complex Interdependence थोड़ी सी प्रैक्टिकल रियलिटी को दिखाता है, ये डिस्क्रिप्टिव है, ये डिस्क्राइब करता है कि how the relations are going on between two countries और द मल्टीपल कंट्रीज, ठीक है, इन द इंटरनेशनल अरीना। तो ये बताता है Complex Interdependence कि दो कंट्रीज़ के बीच में रिलेशंस अच्छे इसलिए चल रहे हैं क्योंकि वो दोनों कंट्रीज़ के बीच में डिस्प्यूट तो है, जैसे इंडिया चाइना है, बट स्टिल दोनों के बीच में इतना ज़्यादा इंटीग्रेशन हो गया है इकोनॉमी का, टेक्नोलॉजी का, ठीक है, कुछ टाइम में सोसाइटी का भी हो जाएगा। तो दोनों कंट्रीज़ भले ही दोनों के बीच में डिस्प्यूट भी एग्जिस्ट कर रहे हैं, दोनों कंट्रीज दो हेट भी कर रहे हैं, still both the countries can not go to war. मतलब एक दूसरे में हेट्रेड तो है एक दूसरे के लिए, बट स्टिल क्योंकि रिलेशंस इतने ज़्यादा अच्छे हैं, इतने हाई लेवल के हैं इकोनॉमिकली, वो वॉर पे जा नहीं सकते, वो कुछ ज़्यादा कर नहीं सकते। और ये आज के टाइम में सारे कंट्रीज़ के रिलेशन को डिफाइन करने के लिए सबसे बेस्ट आइडिया है Complex Interdependence. आप इंडिया यूएसए देख लो, इंडिया यूएसए के बीच में भी कई सारे फ्रंट पे बहुत सारे डिस्प्यूट्स हैं, बट स्टिल इतनी ज़्यादा मल्टी, मल्टीप्लिसिटी ऑफ द एरिनाज में इतना ज़्यादा दोनों के बीच में coordination as well as cooperation है कि दोनों कंट्रीज आपस में खुल के नहीं जा सकते अपोजिशन में एक दूसरे के। लाइक वाइज इंडिया चाइना है, या फिर यूएसए एंड द रशिया है, and USA and the China है। तो सारी कंट्रीज़ का यही सीन है। और जिन कंट्रीज़ के बीच में Complex Interdependence नहीं है वो कंट्रीज़ आज भी वॉर पे जा रही हैं। जैसे सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो इसराइल और पैलेस्टीन का है। अगर इसराइल पैलेस्टीन के बीच में बहुत हाई लेवल ऑफ ट्रेड होता या पीपल टू पीपल रिलेशन बहुत हाई लेवल के होते, तो दोनों के बीच में even though territorial dispute exist करती, but still both the countries would not dare to go directly on the war.
कहीं ना कहीं रेस्ट्रेन को वो प्रैक्टिस करते, बट उनके बीच में Complex Interdependence तो छोड़िए, डिपेंडेंस भी नहीं है किसी तरीके के एक दूसरे के ऊपर, तो इसलिए आपस में लड़ाई पे चले गए और लड़ रहे हैं। लाइक वाइज हुआ है कहाँ पे, यूक्रेन में और रशिया में। बट इसीलिए थोड़ा वेट कर रहा है चाइना ताइवान के ऊपर, क्योंकि ताइवान की और चाइना का जो बायलेटरल ट्रेड है वो काफ़ी ज़्यादा है। और आपको एग्जांपल देता हूँ मैं कि चाइना और जापान के रिलेशन तो हिस्टोरिकली बहुत बेटर हैं, बहुत ही ख़राब रिलेशन हैं चाइना एंड जापान के। स्टिल बोथ द कंट्रीज आपस में युद्ध पे नहीं जाएंगे और कभी नहीं जाएंगे। कितना भी रिटोरिक यूज़ कर लें वो, कितना भी एक दूसरे को थ्रेट क्रिएट कर लें, सिक्योरिटी डिलेमा तो एग्जिस्ट करेगा हमेशा उनके बीच में, बट वो, वो those country would never go on to the war. वो ही इसलिए Complex Interdependence की वजह से हेट करते रहेंगे, लेकिन economic integration, people to people relations ठीक ठाक है, और इकोनॉमिक Interdependence तो बहुत ही हाई लेवल का है, इसलिए कभी वॉर पे नहीं जा पाएंगे। तो वही बात कहता है Complex Interdependence का स्कूल। तो क्या कहते हैं ये कि the nations have become more interdependent due to the forces of the globalization, integration of the markets and the rise of the global threats like the terrorism, climate change, ozone depletion. तो ये कुछ ऐसे थ्रेट्स हैं जिसको एक कंट्री सिंगल हैंडेडली या फिर अकेले नहीं टैकल कर सकता। अब देखो ये फोटो देखो, इन कंट्रीज़ में आपस में रिलेशन को ज़्यादा खास तो है नहीं, रशिया चाइना के बीच में डिस्प्यूट है, इंडिया चाइना तो पूछो मत, बट हाथ पकड़ के कितने अच्छे से खड़े हैं। तो ये दिखाता है Complex Interdependence का फिनोमिना। खुशी दिखा रहे हैं बाहर से क्योंकि खुश होना पड़ता है, अंदर से भले कितनी भी दिक्कतें हों। ठीक, अब थोड़ा और आगे देख लेते हैं हम इसके बारे में। सो ये, ये वाली फ़ोटो भी काफ़ी रिलेटेबल है कि लाइक आप मान लीजिए इंडिया एंड चाइना एक दूसरे को कंग्रेचुलेट कर रहे हैं for cooperating and coordinating in the multiple spheres, but internally दोनों जानते हैं कि भाई हमें तुझसे इतना वो नहीं है प्यार या फिर इतना ज़्यादा पसंद नहीं है तो हमको, बट स्टिल हमको तेरे साथ संबंध बना के रखने पड़ रहे हैं। ठीक है, so Complex Interdependence can be explain as situation where one is forced to love whom one would otherwise prefer to hate. ठीक है, ये टाइप है थोड़ा सा, इसमें one would otherwise prefer to hate, मतलब भाई हेट करना प्रीफर करता बट उसके बाद भी फोर्स करना हो रहा है कि उसको पसंद करना पड़ रहा है, तो इसीलिए कहते हैं Complex Interdependence. तो Interdependence तरीके की ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ विद एग्जाम्पल्स, तो इसको आगे बढ़ते हैं। बाकी relation among all the countries, USA, Russia, Russia China, India USA, इन सबको हम आज देख सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं from the perspective of the Complex Interdependence. बाकी Complex Interdependence puts a question mark on the way structural realist explain the state of international politics. तो स्ट्रक्चरल रियलिस्ट हम पहले देख चुके हैं ऑलरेडी, जो कहते हैं कि वॉर तो परमानेंट फिनोमिना है, सिक्योरिटी डिलेमा रहेगा, एनार्किकल कंडीशन रहेगी, इसलिए आर्म्स रेस होती रहेगी। बट Complex Interdependence ने कहा नहीं, ऐसा नहीं है। जब Interdependence आपस में बढ़ जाती है तो भले ही दोनों कंट्रीज आपस में कुछ हद तक करके एक दूसरे को थ्रेट की तरह परसीव कर सकती हैं, बट वो वॉर पे नहीं जाएंगी आपस में और वो रिलेशन को एक हद से ज़्यादा डिटेरिएट नहीं करेंगी। तो कोऑपरेशन कोऑर्डिनेशन एग्जिस्ट करेगा between the different countries. ठीक है, तो आइए अब देख लेते हैं कुछ बुक्स एंड ऑथर्स जो कि रिलेटेड हैं टू दी Liberalism, जो कि फैक्चुअल पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो ह्यूगो ग्रोटियस की जो थ्योरी थी जस्ट वॉर, उनकी बुक है on the law of war and peace, जो कि 1625 में लिखी गई थी। एक बुक है after hegemony, cooperation and discord in the world political economy, जो कि रॉबर्ट कियोहान ने लिखी है। बाकी बुक है सॉफ्ट पावर, जो कि लिखी है जोसेफ नाई ने, काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट भी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक भी है सॉफ्ट पावर। ठीक है, Then comes the functional theory of politics, David Mitrany की बुक है जो कि हम ऑलरेडी देख चुके हैं। एंड फिर एक बुक आती है रॉबर्ट पुटनैम की जिसका नाम है diplomacy and domestic politics, the logic of two level games. तो यहाँ पे हमारे जो आज की थ्योरीज हैं फ्रॉम द रियलिज्म, Liberalism और जो मल्टीपल सब थ्योरीज हैं उनके अंडर, उनको हमने काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिवली कवर कर लिया है with the examples, scholars and other things. So उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा ये पूरा सेशन और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगा होगा, समझ में आई होंगी चीज़ें। So thank you so much for being with me और अपनी पढ़ाई को ऐसे ही कंटिन्यू रखिए। All the best for examinations. Bye bye, take care.